Good morning students, BME basic mechanical engineering का लेक्चर नंबर फोर्थ वीडियो है आपका ये। और अभी तक अपन ने बेसिक मैकेनिकल में क्या-क्या पढ़ा चुके हैं। सबसे पहले classification of, first of all तो introduction of the power transmission, classification of belt, उसके अलावा हमने यहाँ पर वेलोसिटी रेशियो भी डिफाइन किया था। वेलोसिटी रेशियो क्या होता है। क्लासिफिकेशन के अंदर we have already discuss about the according to drive, according to material, according to shape, different types of belts, and then uh, we have discussed uh, slip of belt, creep of belt, and then uh, now we are discussing the topic uh, velocity ratio of compound belt drive. Velocity ratio हम निकाल चुके हैं सिंपल बेल्ट के लिए, लेकिन अब कंपाउंड बेल्ट ड्राइव के लिए अपन वेलोसिटी रेशियो यहाँ पर फाइंड आउट करेंगे। तो ये डायग्राम आपको दिया हुआ है सामने, कंपाउंड बेल्ट ड्राइव का डायग्राम है। इस डायग्राम में सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि इसको बोलते हैं ड्राइवर। देखो ये हो गया ड्राइवर, जिसमें मोटर शाफ्ट लगी होती है उसको हम बोलते हैं ड्राइवर, और जिससे जो घूमती है उसको हम बोलते हैं ड्राइवर, है ना। मतलब कि ड्राइवर से बेल्ट के थ्रू जो पावर ट्रांसमिट हो रही है और बेल्ट से वापस से सेकंड पुली जिसको हम ड्राइवन बोलेंगे, जो रोटेट करती है by the belt, is called driven. After that एक ही शाफ्ट पर, ये शाफ्ट दे रखी है, है ना, ये शाफ्ट है, ये इसका टॉप व्यू दे रखा है नीचे, मैंने यहाँ पर टॉप व्यू बना हुआ है, ये फ्रंट व्यू बनाया हुआ है। तो टॉप व्यू में ये बेल्ट है और ये शाफ्ट है, इधर से ये शाफ्ट है, और एक ही शाफ्ट पर यहाँ पर दो पुली लगी हुई है। कैसे लगी हुई है, जैसे कि मान लो ये शाफ्ट है आपकी, है ना, ये शाफ्ट है, तो इस, इस शाफ्ट पर एक शाफ्ट पर एक तो ये पुली लगी हुई है और दूसरी यहाँ पर ये पुली लगी हुई है, है ना, दो पुली यहाँ पर एक ही शाफ्ट पर लगी हुई है। जब आपके पास ये पुली यहाँ से कनेक्टेड है, हम्म, इस बेल्ट से, तो ये रोटेट करेगी, ये ड्राइवन पुली। तो ये जब शाफ्ट रोटेट करेगी तो इस शाफ्ट के रोटेशन की वजह से आपकी जो सेकंड नंबर की पुली है विच इज़ कॉल्ड ड्राइवर, इसके लिए हम क्या हो जाएगा, इसको हम ड्राइवर बोल देंगे। ये सेकंड नंबर की पुली एक ही शाफ्ट पर लगी हुई है तो वो ड्राइ-, वो रोटेट करेगी, and then power is transmitted from driver pulley to belt and belt to driven pulley, ठीक है। तो इस तरह से आपके पास यहाँ पर, अ, आपकी पावर की ट्रांसमिशन होगा और ड्राइवन पुली तक पावर यहाँ पर आएगी और ड्राइवन पुली आपकी रोटेट करेगी यानी आरपीएम। तो यहाँ पर फर्स्ट नंबर जो है डायमीटर है डी वन, इसका रोटेशन एन वन हम काउंट कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर सेकंड जो ड्राइवन है इसका डायमीटर मैं बोल देता हूँ डी टू, यहाँ लिख देता हूँ अलग से डी टू, और रोटेशन है एन टू। उसके बाद हमारे पास जो दूसरा एक ही शाफ्ट पर जो लगाया हुआ है इसका डायमीटर बोलता हूँ डी थ्री, और इसका जो रोटेशन होगा, इसका जो रोटेशन होगा वो देखो आरपीएम ये क्योंकि, अ, शाफ्ट एक ही है इसलिए आरपीएम क्या होगा, एक ही होगा। इस शाफ्ट पर जो भी, अ, रो-, अ, पुली लगी हुई है उन सबका आरपीएम कांस्टेंट होगा, मतलब एक ही होगा। तो यहाँ पर एन थ्री होगी, लेकिन हम एक बात बोल सकते हैं कि N two equal to N three, ठीक है, क्योंकि दोनों का आरपीएम क्या होगा यहाँ पर एक ही है, एन थ्री और एन, एन, एन टू एक ही आरपीएम है। और इसका डायमीटर हम बोल देते हैं कि डी फोर है और जो स्पीड है वो एन फोर हो गई यहाँ पर आरपीएम में, ठीक है भाई, ये चीज़ हो गई। अब इसके बाद इसकी कुछ टर्म लिख लेते हैं, आ, लिख लीजिए आप लोग, पहले तो डाउन-, डाउनलोड कर लो इसको, नोट डाउन कर लो, डायग्राम बना लो भाई। D one, D two, D three, D four equal to, देखो D one, D two, D three, D four equal to diameter of pulley 1 2 3 4 respectively, diameter of pulley 1 2 3 4 respectively. N one, N two, N three rotational speed of pulley 1 2 3 4, rotational speed of pulley 1 2 3 4। आगे लिखते हैं हम velocity ratio of pulley 1 and 2, velocity ratio of pulley 1 and 2, pulley 1 और 2 पर जो वेलोसिटी रेशियो है, velocity ratio of pulley 1 and 2 पर जो वेलोसिटी आएगा, देखो भाई पुली 1, इसको मैंने पुली 1 नाम दे दिया था, है ना, और पुली 1 के अकॉर्डिंग डायमीटर डी वन और, अ, R P M N one speed. Pulley D two, ये यहाँ पर अंदर वाली पुली जो थी वो सेकंड नंबर की पुली थी, ये पुली 4 है, 3 है और ये पुली 4 है, ठीक है। तो पुली 1 से 2 का जो वेलोसिटी रेशियो होगा वो क्या होगा, N two upon N one equal to D one upon D two, बिल्कुल सही, N two upon N one equal to D one upon D two, ठीक है। वेलोसिटी रेशियो का कल डेरिवेट किया था अपन ने, है ना, फार्मूला याद रखना। वेलोसिटी रेशियो ऑफ, ये लिखो आप, velocity ratio of pulley 3 to 4, velocity ratio of pulley 3 to 4, 3 to 4 का जो वेलोसिटी रेशियो है वो क्या आएगा, N four upon N three equal to D three upon D four, ठीक है।
अब ये दो इक्वेशंस अपन मान लेते हैं कि इस, इस इक्वेशन को इक्वेशन नंबर फर्स्ट बोला है और इसको इक्वेशन नंबर सेकंड यहाँ पर हमने बोला है, ठीक है। From the equation first and second, from the equation लिखो, from the equation first and second, from the equation first and second N two upon N one multiply by, दोनों इक्वेशंस को मल्टीप्लाई कर देते हैं यदि अपन, तो हमारे पास क्या निकल के आ रहा है ये D one upon D two into D three upon D four, ठीक है। अब यहाँ पर अपने कंडीशंस ये थी, देखो ये कंडीशन थी N two equal to N three, N two equal to N three, तो दोनों के जो आर पी एम सेम है तो ये क्या हो जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ पर, तो N four upon N one equal to D one D three upon D two D four. ये इसका कंपाउंड बेल्ट ड्राइव का वेलोसिटी रेशियो यहाँ पर निकल के आता है, ठीक है। If N number of pulleys are used, यहाँ पे लिखेंगे हम if N number of pulleys, number of pulleys are used, number of pulleys are used, तो कितनी हो जाएंगी N of N upon N one, N of N upon N one equal to odd number of diameter ऊपर आ जाएंगे D one D three D five D seven dot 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 D N upon, upon D N minus one, D N minus one, क्योंकि एन है ना यहाँ पर, तो D N minus one upon even numbers of diameter D two D four D six and so on D N तक, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर एन नंबर ऑफ पुलीज के लिए हम फॉर्मूला निकाल सकते हैं, ठीक है। ये डेरिवेशन आपका कंप्लीट होता है velocity ratio compound belt drive के लिए। हम्म? इस पर एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं। उतार लिया, कंप्लीट है, नोट डाउन कर लोगे आप लोग।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं, न्यूमेरिकल लिखो भाई। In a compound belt drive are used, compound belt drive are used pulley 1 drives pulley 2, pulley 3, pulley 1 drives pulley 2 comma pulley 3 drives pulley 4 and pulley 5 drives pulley 6। एक बार नोट डाउन कर लीजिए आप लोग, मैं लिखवा रहा हूँ। Pulley 2 and 3 are keyed to one shaft, pulley 2 and 3 are keyed to one shaft and pulley 4 and 5 are keyed to another shaft. Full stop. If the diameter of pulley 1 2 3 4 5 6 are 60 centimeter, comma 30 centimeter, comma 50 centimeter, comma 40 centimeter, comma 45 centimeter, comma 20 centimeter respectively. Full stop. Determine the speed of pulley 6 when pulley 1 is running at 500 RPM. First number, neglect the slip and thickness of the belt. Second number, consider the thickness of the belt 5 millimeters and neglect slip. And third number, consider the thickness of the belt and slip of 1% at each pulley. ये आपका न्यूमेरिकल है, इस न्यूमेरिकल की शॉर्ट फॉर्म्स मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। हम्म। यहाँ आपको दे रखा है diameter D one sixty centimetre, sixty centimetre, diameter D two दे रखा है thirty centimetre, thirty centimetre, diameter D three दे रखा है फिफ्टी सेंटीमीटर, डी फोर दे रखा है, आ, फोर्टी सेंटीमीटर और डी फाइव दे रखा है forty five centimetre, D six दे रखा है ट्वेंटी सेंटीमीटर लिखिए। R P M N one की वैल्यू दे रखी है five hundred R P M, five hundred R P M, ठीक है। ये डायग्राम मैं आपको एक बार बना के बता देता हूँ। ये डायग्राम में क्या बोल रहा है, ये आपकी एन वन पुली है, N one drives N two, देखो साफ साफ लिखा हुआ है N one drives N two.
ये sorry pulley one drive pulley two, pulley one ये है, पुली टू ये है, पुली वन पुली टू को ड्राइव कर रही है and pulley three drives pulley four, pulley three ये पुली थ्री है बेटा, और पुली थ्री जो है वो ड्राइव्स कर रही है पुली फोर को, है ना। इसके लिए ये साफ साफ इसमें बोला है कि pulley two and three are keyed to a one shaft, ये दोनों पुली एक ही शाफ्ट पर कीड है, है ना। उसके बाद पुली फाइव ड्राइव्स पुली सिक्स, ये आपकी पुली सिक्स हो गई, पुली फाइव ये हो गई, पुली सिक्स ये हो गई, बची हुई ये पुली फोर है, ठीक है। तो इस तरह से ये सिक्स पुलीज दे रखी है और pulley four and five are keyed to one shaft, ये एक ही शाफ्ट पर लगे हुए हैं, ध्यान रखना, ये आपके एक ही शाफ्ट पर लगे हुए हैं दोनों। इसका मतलब ये कंपाउंड बेल्ट ड्राइव है, हम्म, ये आपका कंपाउंड बेल्ट ड्राइव है। यहाँ पर इससे साफ साफ पता लग रहा है कि N two equal to N three होगा, एक ही शाफ्ट पे है तो एक ही शाफ्ट पर रोटेट करेंगे दोनों, है ना, यहाँ पर दोनों एक ही शाफ्ट पे हैं तो, और N four equal to N five होगा, तो दोनों की स्पीड सेम होगी भाई, एक ही शाफ्ट पे दोनों पुली है, ये चीज़ क्लियर होगी ना भाई, एक ही शाफ्ट है, एक ही शाफ्ट पर दोनों पुलीज यहाँ पर रोटेट कर रही हैं, ये पुली थ्री है, ये पुली फोर है, इसको मैंने इस तरह से डायग्राम में बनता है, है ना। तो N four, N two equal to N three और N four equal to N five, ये डायग्राम, ये क्वेश्चन आपका दे रखा है, न्यूमेरिकल दे रख दिया हुआ है इस तरह से। आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है determine the speed of pulley six, N six की वैल्यू निकालनी है यहाँ पर, एन सिक्स की वैल्यू आपको निकालनी है, एन सिक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। फर्स्ट नंबर की कंडीशन लिखते हैं हम यहाँ पर, पहला नंबर, पहले नंबर की कंडीशन है neglect the slip and thickness of belt, neglect the slip और थिकनेस ऑफ बेल्ट। आपको यहाँ पर, अ, जो स्लिप की, अ, स्लिप को नेग्लेक्ट करना है पहले तो, स्लिप को भी नेग्लेक्ट करना है और थिकनेस भी यहाँ पर नहीं दी हुई है, किसी तरीके की कोई थिकनेस नहीं दी हुई है, दोनों ही चीज़ नहीं है। इसका मतलब सिंपल रिलेशन है यहाँ पर, इसका मतलब यहाँ पर सिंपल रिलेशन है। एन वन और N six, N six upon N one, last derivation में कंपाउंड बेल्ट ड्राइव का N N upon N one दे रखा था, तो उसके अकॉर्डिंग अपन करेंगे। तो डायमीटर ऊपर क्या था, odd numbers, diameter D one D three और डी फाइव तक ही जाएगा, क्योंकि आगे कोई डायमीटर दिया हुआ नहीं है, है ना। Upon D two D four and D six ये जाएगा। तो N six upon N one equal to this, यहाँ पर एन वन की वैल्यू दी हुई है, डायमीटर दिए हुए हैं सभी, वैल्यू पुट करेंगे आंसर आ जाएगा। हम्म? तो यहाँ पर आप वैल्यूज पुट कर लो, डायमीटर कितना है डी वन का सिक्सटी इंटू डी थ्री कितना है फिफ्टी, डी फाइव कितना है forty five upon D two कितना है थर्टी डी थ्री कितना है, sorry D four forty, forty और यहाँ पर डी सिक्स दे रखा है ट्वेंटी। ये डायमीटर्स दे रखे हैं, इनको सॉल्व करेंगे। और एन वन की वैल्यू है यहाँ पर, तो एन वन एन सिक्स निकालना है आपको। एन वन की वैल्यू दे रखी है five hundred R P M, five hundred R P M. जब हम, हम इसको सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लाई बाई कर देंगे ना यहाँ से, यहाँ से five hundred multiply by this value, तो आपका आंसर आएगा two eight one two point five, two eight one two point five R P M. एक बार आंसर क्रॉस चेक कर लेना कैलकुलेटर से, दो स्पीड आ गई इसकी, ठीक है, उतारो। नेक्स्ट में दे रखा है सेकंड पार्ट इसका जो है वो क्या दे रखा है, वो दे रखा है कि थिकनेस कंसीडर करनी है आपको। बी पॉइंट जो दिया हुआ है न्यूमेरिकल में कि थिकनेस दे रखी है, थिकनेस, थिकनेस दी हुई है बेटा, ये फाइव एम एम की थिकनेस है, फाइव एम एम की यहाँ पर हमको थिकनेस दी हुई है। Consider the thickness of belt five M M, है ना, thickness of belt five M M, five M M की थिकनेस दी हुई है। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इसका क्या रिलेशन आएगा। देखो N, N six upon N one equal to D one, diameter में सब में आपको थिकनेस यहाँ पर ऐड करनी है जस्ट, और थिकनेस मेरी होगी पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है, point five centimetre. D two, sorry D two, D two नहीं आएगा, डी थ्री आएगा, D three plus point five multiply by D five plus point five upon, upon D two plus point five, जो थिकनेस दी हुई है, और D four plus point five, D two D four D six plus point five. कुल मिला के डायमीटर के अंदर हमको थिकनेस ऐड करनी है यानी मल्टीप्लाई करना है D one D two D three, D one D three D five upon D two D four and D six में थिकनेस यहाँ पर ऐड करनी है, ठीक है। तो इस तरह से ये सॉल्व हो जाएगा, सीधा सिंपल है। वैल्यूज पुट करो डायमीटर की, सभी डायमीटर्स की एन वन की वैल्यू दी हुई है, एन सिक्स आ जाएगा आपका, ठीक है। यहाँ पर न्यूमेरिकल को सॉल्व करना और मैं डायरेक्ट वैल्यू लिख रहा हूँ, you can calculate.
Two seven four five point five, N six की वैल्यू है two seven four five point five R P M. You can calculate the calculator, use कर सकते हो आप, कैलकुलेटर यूज करके आप इसकी वैल्यू निकालो, ठीक है। और लास्ट जो थर्ड कंसिडर करवा रहा है, ये थर्ड क्वेश्चन जो है वो क्या बोल रहा है, वो ये बोल रहा है कि, आ, consider thickness of belt and slip of one percent of each pulley. Thickness of belt, यहाँ पर बेल्ट की थिकनेस भी कंसिडर करवा रहा है, हम्म, और इसके अंदर क्या है कि one percent of slip at each pulley. देखो यहाँ समझो, थिकनेस भी सी पॉइंट दे रखा है, सी पॉइंट करो आप, यहाँ पर सी पॉइंट थिकनेस दे रखी है फाइव एम एम की, ये कंसिडर करवा रहा है। और दूसरा दे रखा है स्लिप परसेंटेज, स्लिप कितना है one percent of each pulley, one percent of E A C H each pulley, ठीक है। तो ये इसकी, अ, कन-, क-, कंडीशंस हैं कि यहाँ पर आपको स्लिप भी काउंट करना है। तो जब लास्ट, अ, लेक्चर में डेरिवेशन में अपन ने, अ, स्लिप्स पढ़े हैं कि अपन को परसेंटेज ऑफ स्लिप कैसे निकालनी है, तो उस केस में देखो भाई फॉर्मूला क्या बनता है इसका, सिंपल है, N six upon N one equal to, अभी तक तो अपन ने यही किया था, थिकनेस को ऐड किया था जस्ट, है ना, D two plus thickness D three plus, sorry D two नहीं है, डी थ्री और ये हो गया डी फाइव, है ना, डी फाइव प्लस थिकनेस, ठीक है, upon D two plus T D four plus T and D six plus T. ये तो सिंपल, अ, जब थिकनेस, सिर्फ केवल थिकनेस काउंट करने वाला फॉर्मूला था उसमें है। अब इसी फॉर्मूले में अपन slip as one percent of each pulley, one, one percent of each pulley आपकी स्लिप है, यहाँ पर जो स्लिप है ना ये, वो हर एक पुली पर एक परसेंट स्लिप हो रखी है, एक परसेंट स्लिप हो रही है। तो हमारे पास यहाँ पर कितनी है टोटल, टोटल छः, छः पुली है, तो कितने हो जाएंगे भैया, सिक्स हो जाएंगे ना। Total number of, uh, percentage of slip कितना हो जाएंगे, सिक्स। यदि एक एक परसेंट भी आप ऐड करोगे तो टोटल नंबर ऑफ स्लिप कितना हो जाएगा, फॉर्मूला क्या था आपका, one minus S T by hundred, ये था ना, एस टी मतलब टोटल स्लिप, टोटल स्लिप कितनी है सिक्स, ठीक है। तो ये कितना हो गया आपका, यहाँ पर, यहाँ जब हम वैल्यू पुट करेंगे डायमीटर के लिए, डायमीटर की वैल्यू पुट कर दो, है ना, आ, डायमीटर है अपने पास सिक्सटी, Sixty plus point five, D three कितना है fifty plus point five, D five कितना है forty five plus point five, ये हो गया। डी टू कितना है thirty, thirty plus point five. Next आ गया आपका D four forty plus point five, forty plus point five, forty plus point five, और लास्ट का ये बेटा हो गया आपका फोर, डी सिक्स कितना हो गया ट्वेंटी प्लस पॉइंट फाइव। यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सिक्स परसेंट है टोटल नंबर ऑफ स्लिप कितना है सिक्स, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ स्लिप कितना है सिक्स। तो इस तरह से आपका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, आंसर लिख लीजिए two five eight zero point eight, इसको कैलकुलेट कर लेना आप लोग, two five eight zero point eight R P M, ठीक। ये आपका इसमें आंसर आ गया है ना। इसको नोट डाउन कर लो, दूसरा मार्कर लेके आना, ठीक है भाई। तो इस तरह से कंपाउंड बेल्ट ड्राइव का अपना पास ये डेरिवेशन और न्यूमेरिकल कंप्लीट होता है। हम्म, अब हम आगे पढ़ेंगे लेंथ ऑफ बेल्ट। अब हमको यहाँ पर, अ, लेंथ, मैंने अभी फ्लैट बेल्ट ड्राइव के अंदर दो टू टाइप्स के, अ, बेल्ट, अ, लेंथ बेल्ट पढ़ाए थे, कौन-कौन से, ओपन बेल्ट और क्रॉस बेल्ट। तो हमारे सिलेबस में यही है, ओपन बेल्ट, क्रॉस बेल्ट और वी बेल्ट। तो ओपन बेल्ट की लेंथ, इसके बाद क्रॉस बेल्ट की लेंथ निकालनी है, हम्म, उसके बाद हम डेरिवेट करेंगे, अ, वी बेल्ट के लिए। तो आज के लिए एक वीडियो ये बहुत है, हम्म, सफिशिएंट है। नेक्स्ट लेक्चर में, अ, we will discuss about the topic of length of open belt drive. Okay, ठीक है, thank you.